पीटीईटी दो वर्षीय वालों की पहली लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई है और आप लोगों ने चेक भी कर लिया होगा कि आप लोगों को कॉलेज मिला है या नहीं मिला है। जिन लोगों को कॉलेज मिल गया है वो बच्चे दस्तावेज तैयार कर लीजिए और जो बाईस हज़ार रुपये जो फीस है वो भी आपको जमा करना होगा। तो सबसे पहले आप लोग अपना कॉलेज अलॉटमेंट लेटर निकाल लीजिए। कॉलेज अलॉटमेंट लेटर में आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है और फीस कैसे जमा करनी है और जो दस्तावेज आप लोगों के हैं कौन कौन से दस्तावेज हैं वो भी आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से दस्तावेज आप लोगों को तैयार कर लेने हैं। देखिए, पिछला जो मैं वीडियो बनाया था उस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोगों को कौन कौन से दस्तावेज तैयार कर ले कर लेने हैं, जो कि जब आपको कॉलेज जब जाएंगे आप वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, वो सारे दस्तावेज आपको वहाँ पर जमा करने होंगे और बाईस हज़ार रुपये फीस जो है वो भी जमा करनी होगी, ठीक है। तो इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि पीटीईटी दो वर्षीय वालों की दूसरी लिस्ट जो है वो कब तक आएगी, कट ऑफ कितनी जा सकती है नीचे, इस पर भी बात करेंगे, और कितनी सीट अभी भी खाली है इस पर भी बात करेंगे, और कितने नंबर पर मिला कॉलेज इस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तो आप सभी लोगों तक मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि पीटीईटी दो वर्षीय वालों की जो दूसरी लिस्ट है ये कब तक आ सकती है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि पीटीईटी दो वर्षीय वालों की जो दूसरी लिस्ट है ये मान के चलिए इकतीस अक्टूबर के बाद आप लोगों की दूसरी लिस्ट आएगी, ठीक है। और जो कट ऑफ आप लोगों का है और कितनी नीचे जा सकता है ये भी देख लीजिए, कितने नंबर वालों को कॉलेज मिला इस पर इस पर ही बात करेंगे हम लोग। तो कट ऑफ देख लेते हैं कितने नंबर वालों को विज्ञान वर्ग में कॉलेज मिला है। तो सबसे पहले हम जनरल की बात करेंगे विज्ञान वर्ग में। तो विज्ञान वर्ग में जनरल जो मेल है, जनरल मेल की बात करेंगे। जनरल मेल में तीन सौ पचहत्तर कॉलेज मिला है और जनरल फीमेल में विज्ञान वर्ग में तीन सौ चालीस पे कॉलेज मिला है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में तीन सौ सत्तर प्लस और फीमेल में तीन सौ तीस प्लस, विज्ञान वर्ग की बात कर रहा हूँ। एससी वर्ग में एससी कैटेगरी के जो लोग बच्चे हैं इनको तीन सौ साठ प्लस पे और महिलाओं को तीन सौ बीस प्लस कॉलेज मिला है, ठीक है। एसटी की बात करें तो एसटी वाले जो बच्चे हैं इनको विज्ञान वर्ग में तीन सौ पैंतालीस प्लस पे कॉलेज मिला है और महिलाओं को तीन सौ पंद्रह प्लस पे कॉलेज मिला है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस वाले जो बच्चे हैं इनको तीन सौ पैंसठ प्लस पर कॉलेज मिला है और महिलाओं को तीन सौ पच्चीस प्लस पर कॉलेज मिला है। तो ये हो गया आपका विज्ञान वर्ग का कट ऑफ, ठीक है। कला वर्ग का कट ऑफ देख लीजिए आप लोग। तो कला वर्ग का कट ऑफ क्या रहेगा?
देखिए, कला वर्ग का जो है आपका जनरल वाले जो बच्चे हैं मेल, इनको 300 प्लस पे कॉलेज मिला है, जो महिलाएं हैं इनको 285 प्लस पे कॉलेज मिला है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी में जिन बच्चों के 290 प्लस नंबर थे, मेल की बात कर रहा हूँ, इनको कॉलेज मिल गया है। फीमेल में दो सौ बहत्तर प्लस पे कॉलेज मिल गया है। एससी कैटेगरी की बात करें कला वर्ग में, तो एससी कैटेगरी में दो सौ पचासी प्लस पे कॉलेज मिला है मेल, और फीमेल को दो सौ पैंसठ पे कॉलेज मिल गया है। एसटी की बात करें तो एसटी में 270 प्लस पे कॉलेज मिला है मेल को, और 260 प्लस पे फीमेल को कॉलेज मिल गया है। ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस में देखिए गाइस, मेल को दो सौ पचासी प्लस पे कॉलेज मिला है और फीमेल को 270 पे कॉलेज मिला है। ठीक है, तो आपके लोगों लोगों की जो दूसरी लिस्ट है कब तक आएगी इसके बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है। 31 अक्टूबर के बाद दूसरी लिस्ट जो है आप लोगों की वो जारी कर दी जाएगी। सीटों के बारे में अभी तक तो कोई जानकारी नहीं कि अभी तक कितनी सीटें खाली हैं, इसकी जानकारी मैं आप लोगों को अपने अगले वीडियो में दे दूंगा। और कटाप मैंने आपको बता दिया है कि कितने नंबर वालों को कॉलेज मिला है। ठीक है, दूसरी लिस्ट के बारे में आपको बाद में बताऊंगा। मॉर्निंग में मैंने वीडियो अपलोड किया था, उसमें जो भी कमेंट्स आते बच्चों के, तो उन सभी कमेंट्स का रिप्लाई मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। कुछ बच्चे खुश भी हैं और कुछ बच्चे दुखी भी हैं। तो कुछ बच्चों का तो सिलेक्शन हो गया है, कुछ बच्चों को कॉलेज मिल गया है, और जिन बच्चों को कॉलेज नहीं मिला है उन बच्चों को निराश होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी लिस्ट में आपको कॉलेज मिल जाएगा, परेशान बिल्कुल भी मत होइए आप लोग। नवनीत साके का कमेंट्स आया है, सर 275 नंबर आर्ट्स में दूसरी लिस्ट में कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? जी नवनीत साके जी, आपको दूसरी लिस्ट में कॉलेज पक्का मिल जाएगा। अगले कमेंट्स की बात कर लेते हैं, जो मेन मेन कमेंट्स हैं उन्हीं को मैं लूँगा, क्योंकि लगभग 300 प्लस कमेंट्स हैं बच्चों के, बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स हैं, सभी का रिप्लाई तो मैं दे पाऊँगा। सोनाली जी का कमेंट्स आया, सर सेकंड लिस्ट कब तक आएगी? तो सेकंड लिस्ट जो है आपकी, ये मान के चलिए 31 अक्टूबर के बाद सेकंड लिस्ट आपकी जारी कर दी जाएगी। दूसरी लिस्ट की काउंसिल में भी फीस भरनी पड़ेगी क्या सर? नो, दूसरी लिस्ट की काउंसिल में फीस नहीं जमा करनी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन आया है मदर्स के वाई इंस्टीट्यूट, सर मुझे पहला ही कॉलेज मिल गया है पीटीटी में, V M O U M A का रिजल्ट नहीं आया है, कॉलेज वालों से बात की थी, वो मना कर रहे हैं कि बाजार फीस भरने की क्या करूं सर, मैं परेशान हूं, कोई हेल्प करो सर जी, मेरी आपकी अति कृपा होगी। देखिए अगर आपको ये कॉलेज जो आपको जो मिला है आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए, अपवर्ड मूवमेंट में आपका आपका जो कॉलेज है वो चेंज हो सकता है। ठीक है, अगला कमेंट्स देख लेते हैं। Sheetal ji, please reply me sir. Sir मुझे फर्स्ट चॉइस मिल गई है लेकिन मुझे वो कॉलेज नहीं चाहिए, दूसरी चाहिए। तो आप एक काम करिए, आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए। शीतल मीना जी, आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए, आपका कॉलेज जो है वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, सेकंड लिस्ट कब आएगी? सेकंड लिस्ट इकतीस अक्टूबर के बाद। सर दूर दूर मिला है बहुत, क्या करूँ? दूर मिला है आपको, आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए, पास में कॉलेज मिल जाएगा आपको। Music lover, sir upward movement के लिए एक्स्ट्रा चार्ज लगेंगे क्या? कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री में है, आप अपवर्ड मूवमेंट कर सकते हैं। सर आर्ट्स जनरल फीमेल दो सौ चौरानवे कॉलेज मिल गया सर फर्स्ट चॉइस में, आपने जैसा बोला फिल किया मैंने, thank you so much sir. मुझे लगा कि लगा था कि शायद फर्स्ट लिस्ट में मिलेगा ही नहीं, बट थैंक यू सर. ये हमें धन्यवाद कर रही हैं विधि मेहता। विधि मेहता जी काफ़ी समय से हमारे साथ जुड़ी हुई हैं हमारे चैनल के साथ में, और ये हमें धन्यवाद भी कर रही हैं कि जो मैंने जानकारी दी थी इन्हें, वो जानकारी बिल्कुल सही थी। मुकेश स्वामी, होम डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज में मिला है लेकिन नज़दीक कॉलेज लेना चाहता हूँ। ठीक है, आपको दूर मिला है कॉलेज, एक काम करिए आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए मुकेश स्वामी जी, ठीक है, पास में आपका कॉलेज हो जाएगा। अगला कमेंट्स आया है जा, इनका नाम क्या है कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इनका सवाल देख लेते हैं क्या है। हेलो सर, मुझे फर्स्ट लिस्ट में फर्स्ट चॉइस कॉलेज मिला है, मेरी ही डिस्ट्रिक्ट भरतपुर में, मेरे दो सौ अट्ठानवे नंबर थे, कॉमर्स से ओबीसी, शादी के सात साल बाद बुक्स हाथ में ली थी बिकॉज मेरा डिवोर्स केस चल रहा है, एंड फाइनली मैं पास हो गई हूँ एंड पास मेरे ही कॉलोनी में मुझे कॉलेज मिला है। Thank you, thank you Shivaji and thank you sir your guidance. तो देखिए ये भी हमें धन्य, ये भी बच्चा जो है ये भी हमें धन्यवाद कर रहा है। जो भी मैंने जानकारी दी है वो बिल्कुल जानकारी सही है, इस पर काफ़ी बच्चे हमें धन्यवाद कर रहे हैं। तो जिन बच्चों को कॉलेज मिल गया है, पास में मिला है या दूर मिला हो, तो सभी बच्चों को बहुत बहुत बधाई मेरी तरफ से। फिलहाल अगला कमेंट्स देख लेते हैं। सर, हाँ मुकेश स्वामी सर, दस कॉलेज फिल करने के बाद दस कॉलेज के अलावा दूसरा अन्य कॉलेज कैसे मिला? काफ़ी बच्चे परेशान हैं कि जिन बच्चों को दूर कॉलेज मिला है वो बच्चे काफ़ी परेशान हैं। अब देखिए सुरेश लाल जी एस सी, ये कैटेगरी इनकी एस सी है और 350 प्लस नंबर है और इनको कॉलेज नहीं मिला है। आप समझ सकते हैं कि कितनी कट ऑफ गई है साइंस वर्ग वालों की। खैर आर्ट्स में तो लगभग लोगों, काफ़ी लोगों को कॉलेज मिल गया है फिलहाल, लेकिन साइंस वर्ग के जो वाले बच्चे हैं थोड़े से दुखी हैं फिलहाल। आप लोग दुखी मत होइए, सेकंड लिस्ट का इंतजार कीजिए, आपको कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। अगला कमेंट्स आया है योगेश जी का। सर मैंने जो कॉलेज भरा था उसमें से नहीं मिला और लिस्ट से आउट कॉलेज मिला है, मुझे चेंज करना है, क्या करूं सर प्लीज़ बताएं। अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए, चेंज हो जाएगा, ठीक है। अगला कमेंट्स है टेक्निकल सुपरफास्ट, जयपुर में टीटी चौधरी कॉलेज में किस किस का आया है? सर सेकंड लिस्ट कब आएगी? एस एस जी का कमेंट्स आया है, सेकंड लिस्ट इकतीस अक्टूबर के बाद आ जाएगी। दिव्या पायल जी का कमेंट्स आया है, तीन सौ साठ नंबर थे सर, फीमेल साइंस मिल गई है, बट सर कॉलेज दूर है तो अपवर्ड मूवमेंट लगाऊंगी। जी आप अपवर्ड मूवमेंट लगाइए, आपका जो कॉलेज है वो चेंज हो जाएगा और पास का कॉलेज आपको मिल सकता है, ठीक है, क्योंकि नंबर भी आपके ठीक ठाक हैं। अगला कमेंट्स आया है रविंदर पंडित जी का, सर अपवर्ड मूवमेंट में दूसरे जिले की कॉलेज मिल सकती है क्या सर? तीन सौ उन्यासी अंक थे, पुरुष जनरल कैटेगरी पांचवी चॉइस मिल गई है सर। सर साइंस में आपको दिल से धन्यवाद। देखिए ये भी बच्चा हमें धन्यवाद कर रहा है, जो भी हमें गाइडलाइंस, जो भी मैंने बात बताई और गाइड मैंने किया बच्चों को, मेरी एक एक बात सही निकल रही है और सभी बच्चे हमें धन्यवाद कर रहे हैं। काफ़ी बच्चे हैं ऐसे हैं, ऐसा नहीं कि एक ही दो बच्चे हमें धन्यवाद कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे जो हमें धन्यवाद कर रहे हैं। तो मैं रविंद्र जी को बताना चाहूँगा कि आपके नंबर तो खैर काफ़ी अच्छे हैं, आप एक काम करिए, आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए, आपको दूसरा कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। अगला कमेंट्स देख लेते हैं। आशा बाई, सर प्लीज़ बताओ मेरे दो सौ बहत्तर पर ओबीसी फीमेल साइंस और राजस्थान सेकंड में मिल जाएगा क्या सर? चांस बहुत ही कम है सेकंड लिस्ट में, मुश्किल है मिल पाए, थर्ड लिस्ट का आप इंतज़ार करिए फ़िलहाल। सर मेरे एस सी साइंस में मेल में तीन सौ उनतीस दूसरी लिस्ट में आ जाएगा क्या सर? तीन सौ उनतीस नंबर है आपके। सौरभ जी का कमेंट्स आया है, तो सौरभ जी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपको कॉलेज मिल जाएगा दूसरी लिस्ट में, हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, थोड़ा वेट करिए। मुझे दूर मिला है दो सौ पचासी O B C female, अब मूवमेंट कर दीजिए, कॉलेज पास में मिल जाएगा सर, ठीक है। अगला कमेंट्स देख लेते हैं। सर मुझे अलवर के बाहर में कॉलेज मिला है, अगर मैं भरतपुर करना चाहूँ तो क्या कर सकती हूँ अपवर्ड मूवमेंट? अनु वर्मा जी पूछ रहे हैं। तो अनु वर्मा जी मैंने आपके नंबर भी देखे थे, आपके नंबर तो काफ़ी अच्छे हैं, आप एक काम करिए, आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए, अगर उस कॉलेज में सीटें खाली होंगी तो वो कॉलेज आपको अलॉट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन चांस बहुत ही ज़्यादा है कि आपको कॉलेज मिल सकता है, ठीक है, तो आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए। अगला कमेंट्स, मेरा तो पहले ही कॉलेज में आ गया सर जी, पांच कॉलेज फिल किया था, फर्स्ट वाली में हो गया मेरा सर। बहुत सही माही गुज्जर जी कह रही हैं, आपको धन्य, आपको बधाई हो माही गुज्जर जी। रेखा चौधरी सर मुझे फर्स्ट चॉइस कॉलेज मिली है, तो रेखा चौधरी जी आप भी मेरे चैनल के साथ काफ़ी समय से जुड़ी हुई हैं, आपको भी बहुत बहुत बधाई हो। हाँ अगले अगला कमेंट है, दूसरी लिस्ट कब तक आएगी? तो दूसरी लिस्ट जो है आपकी ये मान के चलिए इकतीस अक्टूबर के, के बाद ही आएगी, ठीक है। काफ़ी सारे कमेंट्स हैं बच्चों के, तो सभी तो कमेंट्स को मैं ले नहीं सकता हूँ। एक बच्चा है वो भी धन्यवाद कर रहा है हमको, विक्रेश जी धन्यवाद सर, मुझे कॉलेज मिल गया है सर, ओबीसी आर्ट्स दो सौ बावन विकलांग जन होम डिस्ट्रिक्ट मिल गया है सर, फर्स्ट कॉलेज मिला है सर, आपने सही कहा था आपको कॉलेज मिल जाएगा, थैंक यू सर. तो विकेश जी आपको भी बहुत बहुत बधाई, आपने हमें धन्यवाद किया और आपने हम पे इतना भरोसा किया, उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। काफ़ी बच्चे जुड़े हुए हैं और काफ़ी बच्चे कमेंट्स भी कर रहे हैं और लगभग सभी बच्चों का तो कमेंट्स का रिप्लाई नहीं दे सकता हूँ।
अगला कमेंट्स देख लेते हैं क्या आया है। सर अपवर्ड मूवमेंट कैसे करें, please reply me sir. Upward movement करने के लिए आपको पीटीईटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, वहाँ पर जाके आप अपवर्ड मूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अगला कमेंट देख, देख लेते हैं, क्योंकि सेम ही कमेंट एक जैसे रहते हैं। सर सेकंड लिस्ट कब तक आएगी? रिया जी का कमेंट्स आया है। सेकंड लिस्ट जो है आपकी इकतीस अक्टूबर के बाद आ जाएगी जल्दी, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगले कमेंट्स की। सर मेरे कमेंट्स का आप कभी रिप्लाई नहीं करते हो, प्लीज़ रिप्लाई करना सर। कविता वैष्णव जी का कमेंट्स है, तो इनका सवाल क्या है कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सवाल तो इनका है नहीं फिलहाल। हाँ, कविता वैष्णव का सवाल ये है, सर मेरे आर्ट्स ओबीसी फीमेल में 309 नंबर हैं, छः कॉलेज भरी हूँ, मुझे कॉलेज नहीं मिला है, दूसरी लिस्ट में कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? 300 नंबर, 309 नंबर है आपके, आर्ट्स सब्जेक्ट है आपका। हमें लगता है कविता जी आपने बहुत ही कम कॉलेज फिल किए थे, इसलिए आपको कॉलेज नहीं मिला है, तो सेकंड लिस्ट लिस्ट का इंतजार करिए आप, ठीक है। अरविंद मीना, ये काफ़ी समय से हमारे चैनल के साथ में जुड़े हुए हैं। अरविंद मीना जी कह रहे हैं सर मुझे टोंक में कॉलेज मिला है और मुझे कोटा में अपॉइंटमेंट हो जाएगा क्या सर? तो आप अपवर्ड मूवमेंट कर दीजिए, मिल सकता है, चांस पूरे के पूरे हैं। सर अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट कब तक आएगा? अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट दो वर्षीय वालों की या चार वर्षीय वालों की? चार वर्षीय वालों की। और जानकारी तो हमें नहीं है कि कब तक आएगी। मोटिवेशनल शायरी कह रही है ये। अगला कमेंट्स देख लेते हैं। हाँ, अगला कमेंट्स है, सर मेरा नाम माधव है और सर मेरे पीटीटी में 309 नंबर है, मैं एससी से हूँ, मुझे कॉलेज तो मिल गई है लेकिन जो मैंने कॉलेज भरी है उसमें से नहीं मिली है। हाँ, मैंने और राजस्थान के लिए हाँ किया था, फिर मुझे दूसरी कॉलेज मिल सकती है या मैंने भरी है, कोई कॉलेज मिल जाती तो फिर क्या कॉलेज मिलती है? अगर मुझे कॉलेज चाहिए तो क्या मेरे पैसे वापस आ सकते हैं? देखिए इनका नाम क्या है, माधव जी। देखिए माधव जी, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो फीस आप कॉलेज में जमा करेंगे बाईस हज़ार रुपये, अगर आपने कॉलेज में बाईस हज़ार रुपये जमा कर देते हैं और आप एडमिशन ले लेते हैं तो आपकी जो बाईस हज़ार रुपये फीस जो है ये वापस नहीं आएगी, फिर आपको बीएड करना ही पड़ेगा, हर हाल में करना पड़ेगा आपको। कमेंट्स तो काफ़ी सारे हैं, कौन कौन से कमेंट मैं पढ़ूँ, काफ़ी बच्चे कमेंट्स आ रहे हैं और काफ़ी बच्चे ऐसे भी हैं जो मैं धन्यवाद कर रहे हैं। वर्षा यादव, सर मैं अपवर्ड मूवमेंट करना चाहती हूँ तो क्या एक ही कॉलेज भर सकती हैं क्या, ज़्यादा भी भर सकते हैं? Please sir reply me sir. तो देखिए अपवर्ड मूवमेंट में आप अपने मनपसंद का कॉलेज फिल कर सकते हैं, चाहे एक भरी चाहे दो भरी चाहे तीन भरी, वो आपकी मर्जी है कितने कॉलेज भरती हैं आप। लोग बच्चे अपनी काउंसलिंग आईडी भी डाल रहे हैं और काफ़ी बच्चे हैं जो काउंसलिंग आईडी भी अपनी दे रहे हैं, कैटेगरी बता रहे हैं। अगला कमेंट देख लेते हैं क्या आया है।
ओम प्रकाश मीना जी को ये कह रहे हैं, साथ मेरे ख्याल में कॉलेज नहीं मिला है, ये रो रहे हैं। सर मेरे 270 नंबर हैं, एस एस टी से हूँ, आर्ट्स से हूँ, 170 कॉलेज भरी थी फिर भी कॉलेज नहीं मिला, सेकंड लिस्ट में मिल सकता है क्या सर? 270 नंबर सब्जेक्ट आपका आर्ट्स है, हाँ बिल्कुल मिलेगा आपको, थोड़ा सा वेट कीजिए, रोइए मत बिल्कुल, आप परेशान बिल्कुल मत होइए, दूसरी लिस्ट में आपको कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। रोने की ज़रूरत नहीं है, रोने से क्या होगा, दुखी हो मत होइए, आपको कॉलेज मिल जाएगा। नंबर सही है, ठीक ठाक है आपके नंबर। अगला कमेंट देख लेते हैं क्या आया है। सर सेकंड लिस्ट कब आएगी? R D X Azad gaming, R D X Azad gaming भी काफ़ी समय से हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, इनको कॉलेज नहीं मिला है। दूसरी लिस्ट आपकी 31 अक्टूबर के बाद ही आएगी। सर अपवर्ड मूवमेंट कितनी बार करना कर सकते हैं? एक बार कर सकते हैं आप, अपवर्ड मूवमेंट बार बार थोड़ी कर सकते हैं आप। तो खैर इतने ही कमेंट बच्चों के आए हुए हैं, क्योंकि कमेंट बहुत ही ज़्यादा हैं, सबके रिप्लाई देना संभव नहीं है, बहुत ज़्यादा मात्रा में कमेंट बच्चों के हैं। ज़्यादा बहुत सारे बच्चे ऐसे जो हमें धन्यवाद कर रहे हैं। ज्योति जी पूछ रहे हैं सर बी एस टी सी की एग्ज़ाम की काउंसलिंग कब तक होगी? तो देखिए रिजल्ट जो है आपका अक्टूबर के लास्ट में या नवंबर के प्रथम सप्ताह में जो है आ जाएगा, और नवंबर से आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है वो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमसे क्वेश्चन कर सकते हैं, रिप्लाई देने की मैं पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा आप लोग। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।